हेलो दोस्तों, नमस्ते। Saroj Ki Kitchen में आपका स्वागत है। आज हम मूली की टेस्टी और हेल्दी सब्ज़ी बनाएँगे। जब हम बाज़ार में मूली लाते हैं तो उनके पत्तों को वहीं फेंक आते हैं, पर आपको पता है मूली से ज़्यादा मूली के पत्तों में विटामिन होते हैं। आज मैं आपको मूली और मूली के पत्तों की बहुत ही चटपटी और टेस्टी सब्ज़ी बनाना बताऊंगी। और यहाँ पर मैंने दो मूली लिए हैं और चार मूली के पत्ते लिए हैं। सब्ज़ी बनाने के लिए हमने ताज़ा मूली और उनके पत्तों को लिया है। मूली के पत्तों पर छोटे-छोटे कीड़े होते हैं जो अपने को नज़र नहीं आते हैं, बिल्कुल वो हरे रंग के ही होते हैं जो पत्ते जैसे ही चिपके रहते हैं। इसलिए हमने यहाँ इनको गर्म पानी में एक मिनट के लिए डुबो कर रख दिया था और डुबोने के बाद में इसके जो भी कीड़े थे उसमें मर जाते हैं। इसलिए मूली के पत्तों को एक मिनट के लिए गर्म पानी में रखना ज़रूरी होता है। उसके बाद हमने इनको साफ पानी से भी अच्छे से धो लिया है और अब इनको हम काटेंगे। आज की मूली की सब्ज़ी में हम सारे पत्तों का यूज करेंगे, बिल्कुल भी नहीं फेंकेंगे। इनके ना तो मोटे डंठल फेंकेंगे ना ही पत्ते फेंकेंगे। मोटे डंठलों को इस तरह से काट कर इस तरह पत्तों की तरफ रखेंगे और बारीक बारीक सभी पत्तों व डंठलों को काट लेंगे। आप देखिए, हमने पूरे मूली के पत्तों को इस तरह से काटना है। अब इन्हें चलनी में रख देंगे और बचे हुए पत्तों को भी इसी तरह से काटेंगे। ये सभी कट गए हैं, अब इन्हें भी चलनी में रख लेंगे। अब मूली को छीलकर छिलका हटा लेंगे और मूली को छील लिया है। मूली को इस तरह से दो-दो इंच के पीस में काट लेंगे और इस तरह से आड़ा करके छोटे-छोटे पीसों में काट लेंगे। हमने सारी मूली को काट लिया है। अब इनको भी हम चलनी में रख देंगे और एक कुकर लेंगे, उसमें मूली के पत्तों को और कटी हुई मूली को डाल देंगे। दो आलू लेंगे, इन्हें भी हमने अच्छे से धो लिया है। अब इन्हें भी मूली व पत्तों के साथ डाल देंगे और कुकर में एक गिलास पानी डालेंगे और कुकर का ढक्कन बंद करके तीन सीटी आने तक पकाएंगे। कुकर में तीन सीटी आ गई हैं। गैस का फ्लेम बंद करेंगे और कुकर का प्रेशर ख़त्म होता है तब तक ठंडा होने देंगे। कुकर का प्रेशर ख़त्म हो गया है। अब हम कुकर को खोलेंगे और अभी कुकर गर्म है, इसलिए चिमटे की सहायता से आलूओं को हम बाहर निकालेंगे और मूली व पत्तों को चलनी में निकाल लेंगे और 10 मिनट के लिए ठंडा होने देंगे। उबली हुई मूली और पत्तों को रखे हुए 10 मिनट हो गई हैं। अब मूली को हाथ में लेकर पानी निचोड़ेंगे और प्लेट में रखेंगे और सभी को निचोड़कर प्लेट में रख दिया है।
अब आलूओं को भी छीलकर छिलका हटा लेंगे और आलूओं का छिलका हटा लिया है। अब इन्हें काट लेंगे छोटे छोटे पीस कर लेंगे। आलूओं को काट लिया है, अब इन्हें साइड में रखेंगे और गैस पर कढ़ाई रखेंगे। दो बड़े चम्मच सरसों का तेल डालेंगे और ऑयल को गर्म होने देंगे। हरी पत्तेदार सब्जियाँ सरसों के तेल में ज़्यादा अच्छी बनती हैं और खाने में भी टेस्टी लगती हैं। हमारा ऑयल गर्म हो गया है। अब आधा छोटी चम्मच जीरा डालेंगे और आधा छोटी चम्मच राई डालेंगे और डालेंगे चुटकी भर हींग। राई हमारी तड़क रही है और अब डालेंगे दो बड़े प्याज बारीक कटे हुए। गैस का फ्लेम मीडियम टू हाई रखेंगे और प्याज को गोल्डन ब्राउन होने देंगे। प्याज गोल्डन ब्राउन हो गए हैं। अब डालेंगे दस से बारह लहसुन की बारीक बारीक कटी हुई कलियाँ। हरी पत्तेदार सब्ज़ी को खाते हैं तब मुँह में लहसुन का टेस्ट आता है तो खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है और इसका फ्लेवर भी काफ़ी अच्छा आता है। अब डालेंगे एक इंच अदरक का टुकड़ा बारीक कटा हुआ और इसको भी हल्का सा फ्राई करेंगे। ये भी फ्राई हो गया है। अब डालेंगे दो हरी मिर्च बारीक कटी हुई, इन्हें हल्का सेकेंगे। हरी सब्ज़ी में मिर्ची का फ्लेवर काफ़ी अच्छा आता है। और अब डालेंगे एक टमाटर बारीक कटा हुआ और साथ ही डालेंगे आधा छोटी चम्मच नमक, जिससे हमारे टमाटर जल्दी गल जाएँगे। हमारे टमाटर गल गए हैं। अब डालेंगे कुछ मसाले, आधा छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, एक छोटी चम्मच तीखी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और डालेंगे आधा छोटी चम्मच धनिया पाउडर और मसालों को मिक्स करेंगे और डालेंगे आधा छोटी चम्मच पिसा हुआ जीरा पाउडर, इसे भी मिक्स करेंगे। सभी मसालों को कर लिया है और अब डालेंगे कटे हुए आलूओं को। आलूओं को भी मसाले में एक मिनट चलाते हुए पकाएँगे और मिक्स करेंगे। और अब डालेंगे उबली हुई मूली को। इस तरह से हाथ से अलग करते हुए कढ़ाई में डाल देंगे। इसी तरह सारी को डाल देंगे और इसे भी चलाते हुए मूली और मूली के पत्तों को भी मसाले में मिक्स करते हुए चलाएंगे और सारे मसाले अच्छे से मिक्स हो जाएंगे और मसाले मिक्स भी हो गए। अब इसे ढककर दो तीन मिनट के लिए पकने देंगे। सब्जी को पकते हुए दो तीन मिनट हो गई हैं। अब इसे ढक्कन हटाएंगे और चलाएंगे।
चलाकर इसे इधर उधर मिक्स करेंगे और आधा छोटी चम्मच गरम मसाला डालेंगे। गरम मसाले को भी मिक्स करेंगे और मूली की भुजिया बनकर तैयार हो गई है। अब इसे हरे धनिए से गार्निश करेंगे। मूली की भुजिया बहुत ही टेस्टी बनी है। गैस का फ्लेम बंद करेंगे और नीचे रखेंगे। अब इसे सर्विंग प्लेट में सर्व करेंगे और धनिए से गार्निश करेंगे।
इस सब्ज़ी में।
सारे मूली के पत्ते काम में लिए हैं और कुछ भी नहीं फेंका है। इस वजह से ये भुजिया बहुत ही हेल्दी और टेस्टी है। हमारे यहाँ तो जब भी मूली आती है, तभी तुरंत ताज़ा ताज़ा मूली के पत्तों की भुजिया बनाई जाती है और इसमें आलू भी डाले जाते हैं। इस वजह से बच्चे भी खाते हैं, उन्हें भी टेस्टी लगती है। इस भुजिया को रोटी, पराठा किसी के साथ भी खा सकते हो। आप भी बनाइए और खाइए और मुझे कमेंट्स करके बताइए कि मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी। अगर अच्छी लगी हो तो मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।